आपकी दुकान स्टोर में रखे सामान का पूरा खाता तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
तो यहीं से बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का जनवरी वायदा देख रहे हैं कि 2931 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 2960 का हाई लगा चुका है, डेढ़ फीसदी की तेजी है। हमने बीते कारोबारी सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन देख लिया था कि बिनौला खल 2900 के पार निकला था, 2900 का लेवल टच किया था। बाजार की जानकार रूपा मेहता आप सबको Market Times TV के माध्यम से जो बिनौला खल का लेवल दे रही थी 2900 का, वो अचीव हो चुका न, अचीव हो चुका है, टारगेट पूरा हिट होता नजर आया है। अब उनके अनुसार बिनौला खल आगे 3050 का स्तर दिखा सकता है। बिनौला खल के जो फंडामेंटल्स है ओवरऑल मजबूत ही है, तेजी की ही ओर है। कपास बीज यानी कि जो बिनौला खल है, कपास से खली का जो बीज है उसकी थोड़ी मार्केट में कमी देखने को मिली है। दूसरा, जो दूध उत्पादन है उसमें थोड़ी कमी देखने को मिली है, क्योंकि हम देखते हैं कि पशुओं के लिए जो चारा खिलाया जाता है, हरा चारा और सूखा चारा, उसकी जो कीमतें हैं उनमें थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली थी बीच में, जिसकी वजह से खरीद फरोख्त हरे चारे की और सूखे चारे की डेयरी और पोल्ट्री इंडस्ट्री की तरफ से थोड़ी कम देखी गई। वहीं पे इसी का असर दूध के प्रोडक्शन पर भी पड़ा, दूध का उत्पादन भी कम रहा, क्योंकि जब चारा कम खिलाया जाएगा जो वो फिर जो पशु होंगे वो भी कम ही दूध देंगे। जब पशुओं में दूध कम दिया गया तो हमने देखा कि जो दूध उत्पादन है वो भी कम ही देखने को मिल रहा है, जिसका असर डेयरी और पोल्ट्री उद्योग पर पड़ता नजर आया। अब बिनौला खली एकमात्र ऐसा खाद्य पदार्थ है जो पशुओं में दूध के फैट की मात्रा को और दूध की मात्रा को बढ़ा सकता है। बाकी खलों में तो प्रोटीन होता है, लेकिन इसमें फैट बढ़ाने की और दूध की मात्रा बढ़ाने की क्षमता होती है, इसलिए बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल मांग है वो ज़्यादा रहती है बाकी खलों के मुकाबले। बाकी खल भी खिलाए जाते हैं लेकिन बिनौला खल की ज़्यादा पूछताछ रहती है, जिसकी वजह से बिनौला खल की आगे जाके एक इंडस्ट्रियल डिमांड भी निकल सकती है। दूसरा, जो कॉटन है, कपास की कीमतों में हमने बढ़त बनते हुए देखी है। सीसीआई भी जो देश में अनुमान लगा रहे हैं कि इस बार लगभग साल 2020-21 का जो कॉटन उत्पादन का जो अनुमान है, जो चौथा एस्टिमेशन निकल के सामने आया है, वो भी लगभग तीन सौ तिरपन लाख गांठ का ही निकल के सामने आया है। <laughs> तो कॉटन की कीमतों में तेजी का असर भी बिनौला खल की कीमतों पर यानी कपास खली पर कहीं ना कहीं पड़ता नजर आता रहेगा। इंडस्ट्रियल डिमांड भी बिनौला खल की देखने को मिलती रहेगी। पाउडर्ड मिल्क की भी कीमतें बढ़ी हैं, जिसका असर हम कहीं ना कहीं बिनौला खल की कीमतों पर जरूर पड़ता हुआ देखेंगे।
तो जिसकी वजह से बिनौला खल की कीमतों में आगे जाके तेज़ी देखने को मिल सकती। इमीडिएट तौर पर बिनौला खल लगभग 3050 तक का लेवल दिखाने की ताकत रखता है। और साल 2022 में हमारे जो जानकार, हमारे हमारे जो एक्सपर्ट हैं, केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनका कहना है कि साल 2022 में बिनौला खल 4000 तक का भी लेवल दिखाने की ताकत रखता है। तो बिनौला खल में ओवरऑल रुझान आने वाले दिनों में तेजी का ही रहेगा। तो चाहे हाजिर कारोबारी हैं या फिर वायदा के, दोनों ही बिनौला खल में लंबी अवधि में तेजी की स्ट्रेटजी बनाकर चल सकते हैं। एक्सपर्ट्स का अभी यही मानना है।
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लेस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।